हाय ऑल, वेलकम है आपका Samad's Kitchen में। आज मैं बनाने वाली हूँ एक बहुत ही ज़बरदस्त आलू और Maggi ka nasta. बिल्कुल नई रेसिपी नाश्ते की और बहुत ही टेस्टी बनता है ये, बहुत ही मज़ेदार। तो इस नाश्ते को खाने के बाद आप समोसा, कचौरी, ब्रेड रोल्स और सभी दूसरे नाश्तों को भूल जाएंगे और बस यही बनाना चाहेंगे और बनाने में बहुत आसान है। तो ये मज़ेदार नाश्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो उबले हुए आलू लिए हैं मीडियम साइज़ के। इनको अच्छा सॉफ्ट बॉईल कर लेंगे और बहुत हार्ड नहीं रखेंगे। तो मैंने छील लिया है आलूओं को और एक बॉल में डाल दिया है क्योंकि इन्हीं में सारी चीज़ें हमें मिक्स करना है। इसमें लिया मैंने नमक और अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स। तो मिर्च को अपने हिसाब से एडजस्ट कर लें, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पे थोड़ा सा यानी कि एक चौथाई चम्मच मैंने डाला है खाने वाला सोडा। और इन सब चीज़ों को हम मैश कर देंगे अच्छी तरह से क्योंकि इसका हम डो लगाने वाले हैं, एक आटा बनाएंगे। तो आलूओं को बहुत अच्छी तरह से मैश करना है, कोई भी पीसेस हार्ड पीसेस ना रहें उसके बड़े, एकदम फाइन मैश करना है। तो ये आलू मैश हो चुके हैं। अब इसमें हम डाल देंगे मैदा। तो ये आधी कटोरी मैदा है। मैदा हमें इसमें इतना डालना है कि आलू के साथ, और ये तेल डाला थोड़ा सा, करीब एक छोटा चम्मच तेल। तो इसको हम गूंधेंगे और इसमें पानी अलग से नहीं पड़ेगा। कोशिश करेंगे कि इसी आलूओं के साथ मैदे को हम गूंध लें और एक सेमी हार्ड टाइप का जैसे कि पराठे वाला आटा होता है उस तरह से आटा लगाएंगे। तो इसमें पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर फिर भी आपको लगता है कि ज़्यादा सूखा है, और इसमें मैं धनिया डालना तो भूल ही गई, तो मैं धनिया डाल देती हूँ। तो अगर आपको लगता है कि ये पानी की ज़रूरत है तो थोड़ा सा, मतलब हार्डली कुछ बूंदें ही पड़ेंगी पानी की, नहीं तो ये आटा ऐसे ही गुन जाएगा। यहाँ पे मुझे आटे में पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ी है और ये आलू के मॉइस्चर में ही ये पूरा डो लग के तैयार हो गया है। तो जिस तरह से हम आटा गूंदते हैं उसी तरह से गूंद लेंगे बिल्कुल। और अगर आपको स्टिकी ज़्यादा लग रहा है, अभी भी गीला है, तो आप थोड़ा सा मैदा और भी मिला सकते हैं उसमें। और इसको हम बिल्कुल आटे की तरह गूंद लेंगे, हाथ में ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। और देखिए बिल्कुल मैनेजेबल है, बहुत आसानी से गूंध रहा है। तो इस तरह से ये आटा गूंदने के बाद हम इसमें थोड़ी सी ऐसी मुक्कियाँ लगा देंगे ताकि बिल्कुल बेलने में हमको आसानी रहे। और ये आटा तैयार है। अब मैं करती हूँ इसमें क्या कि थोड़ा सा तेल लगा करके, जैसे और सभी आटों में करते हैं ना, लगा के इसको रेस्ट करने के लिए छोड़ देंगे। तो अच्छी तरह से चारों तरफ लगा देती हूँ। तो अभी मुझे लग रहा है आटा थोड़ा सा और गूंद लेना चाहिए, तो मैंने एक दो मुक्कियाँ और लगा दी हैं इसमें। और अब मैं इसको ढाँक करके रख देती हूँ करीब 20 से 25 मिनट तक के लिए, इसको सेटल होने के लिए, रेस्ट करने के लिए देते हैं। और अब यहाँ पे मैं मैगी बनाने की तैयारी कर रही हूँ। तो मैंने पानी डाला है एक पैन में और इसको उबल जाने दिया। और छोटा पैकेट मैगी हम बना रहे हैं। यहाँ पे लिया है मैंने एक चम्मच मटर और एक चम्मच है ये कॉर्न। तो इनको उबाल लेंगे इनके साथ और 2-3 मिनट तक उबालेंगे ताकि ये थोड़े से हमारे पक जाएं।
और अब मैं डाल देती हूँ मैगी टेस्ट मेकर, जो पैकेट में आता है वही, कुछ एक्स्ट्रा मसाला नहीं डाला है। और तो मटर को चेक कर लेंगे, गले हैं नहीं गले, मसाले को मिक्स कर देते हैं। और अब इसमें डाल देती हूँ मैगी। और मैगी को हमें जिस तरह से मैगी बनाते हैं बिल्कुल वैसे ही है। और इसमें मैं बस सॉस ऐड कर रही हूँ, तो ये चिली सॉस है। आप चाहें तो टोमेटो सॉस भी ऐड कर सकते हैं, पर ये चिली सॉस ज़्यादा मुझे पसंद है इसलिए मैंने डाला है। तो जो सॉस आपको पसंद है आप वो डाल लें। और मैगी को उतना गलाना है, मतलब पानी हमें इसका बिल्कुल ड्राई कर लेना है। गलाने के बाद पानी को बिल्कुल नहीं होना चाहिए, इसमें बिल्कुल सुखा लेना है। तो बस ये पानी सूख गया है। अब इसको मैं जो है तो मैगी तैयार है। अब इसको एक प्लेट में डाल के ठंडा होने के लिए छोड़ देती हूँ थोड़ी देर। और ये मैगी ठंडी हो गई है यहाँ पे। और अब ये हमारा डो भी पच्चीस मिनट हो चुके हैं आटे को लगे हुए। तो चलिए इसको देख लेते हैं। अब आगे का प्रोसेस देख लेते हैं इसको क्या करना है। तो इसकी छोटी छोटी लोइयाँ काट लेंगे, जिस तरह से हम पूरियाँ बनाते हैं ना, पूरियों के साइज़ की। और इसको बेल लेंगे, लोइयाँ बना करके इनको हम बेलेंगे, चिकना लेंगे ताकि कोई भी क्रैक्स ना दिखाई दें। जिस तरह से बिल्कुल पूरी बेलते हैं उसी तरह से बेल लेंगे। इस बीच जब तक मैं पूरी बेल रही हूँ तो मैं आपको बता दूँ कि सब्सक्रिप्शन एकदम आ, आ, मतलब फ्री है, आपको पैसे नहीं लगते हैं। कई बार लोग पूछते हैं कि सब्सक्राइब करने में पैसे लगेंगे नहीं लगेंगे, तो अगर आप यूट्यूब में देख रहे हैं तो आप नीचे देखिएगा, वीडियो के नीचे वहाँ पे आपको एक सब्सक्राइब का बटन मिलेगा रेड कलर का, उसको आप क्लिक करेंगे तो उससे आपको वीडियो के मेरे जितने भी वीडियोज़ आएंगे आगे आने वाले उनके बारे में पता चल जाएगा। और अगर फेसबुक में देख रहे हैं, इंस्टाग्राम या ट्विटर पे, तो फॉलो कर लें प्लीज़, तो आपको सारी अच्छी अच्छी ऐसे ही नोटिफिकेशंस और ऐसे वीडियोस मिलते रहेंगे। देखिए इतना मोटा बेलना है, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना है इसको। और अब ये इसमें जो फिलिंग हमने मैगी की तैयार की थी उसको बिछा देंगे। तो ये कॉर्न और मटर का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है जब बीच में आएगा ना। और बस इस तरह से जैसे हम लोग गुजिया बनाते हैं बिल्कुल उसी तरह से इसको पलट के दबा देंगे, सारे एजेस को बंद कर देंगे और इसको सील कर देंगे अच्छी तरह से। ये देखिए ये तैयार है। लेकिन अब मैं क्या करती हूँ, मुझे डर लग रहा है कि कहीं खुल ना जाए, तो इसको फोक की मदद से इस तरह से और प्रेस कर देंगे। बिल्कुल ये इंश्योर करेंगे कि ये बिल्कुल भी हमारा खुले नहीं। तो ये बस इस तरह से तैयार है। इसी तरह से मैं और भी तैयार कर लेती हूँ। सारे हमारे तैयार हो गए हैं नाश्ते। अब चलिए इनको फ्राई करते हैं। तो यहाँ पे मैं शैलो फ्राई करूँगी, यानी कि कम तेल में। और पैन में तेल को डाल के तेल को गर्म कर लेंगे हाई हीट पे। फिर उसके बाद गैस को धीमा कर देंगे बिल्कुल भी, क्योंकि इसको हमें तेज़ आंच पे नहीं तलना है। एक बार तेज़ आंच में चल दिया तो एकदम से ये डार्क हो जाएंगे और अंदर तक फ्राई नहीं होंगे, क्रिस्पी नहीं होंगे। तो फिर क्योंकि पैन गर्म हो चुका था, अब धीमा कर दिया है और इसको धीमी आंच से, मैंने धीमी से मीडियम कर लेंगे और उस पर इसको हम फ्राई करेंगे, शैलो फ्राई करेंगे। और गोल्डन ब्राउन हो जाने देंगे। तो एक से डेढ़ मिनट का टाइम लगेगा आपको उसमें। बस इसके बाद इसको पलट देते हैं। देखिए कितना प्यारा कलर आया है, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन, बहुत ही बढ़िया। और इसी तरह से दूसरे साइड में भी इसको हम फ्राई कर लेंगे। बहुत कम तेल लगा है इसमें और बहुत जल्दी बन गया और टेस्ट बहुत अमेजिंग आया इसका, बहुत ही बढ़िया टेस्ट है। ज़रूर ट्राई करिएगा, बड़े से लेकर बच्चों सभी को पसंद आने वाला है। तो ये एक बार हमारे ये तल गए हैं, दो तो तैयार हो गए हैं और बाकी बचे भी मैं इसी तरह से फ्राई कर लूँगी। तो ये देखिए दूसरे वाले भी फ्राई हो गए हैं। बहुत ही बढ़िया नाश्ता तैयार हुआ है, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही बढ़िया। तो अब मैं आपको काट के दिखाती हूँ कि अंदर से ये कैसा लग रहा है, ज़रूर आप देखना चाहेंगे। तो ये देखिए, वाह, इट्स लुकिंग सो गुड, बहुत ही टेस्टी बना है। तो अब बस अपनी पसंद के सॉस या फिर चटनी के साथ खाएं। मैंने यहाँ पे सर्व किया है चिली सॉस और टमाटो सॉस के साथ। ये देखिए, और मुझे पता है मैगी लवर्स को बहुत पसंद आने वाला है ये नाश्ता, तो ज़रूर ट्राई करिएगा। Keep watching Samad's Kitchen. Thank you.